कोको किट्स तूल किट्मी क्रिपा हमेशा मुझ पर बनाये रखना मैं पढ़ाई लिखाई में बिलकुल भी अच्छा नहीं हूँ भगवान जी कुछ ऐसा चमतकार करिये कि मैं सबसे अच्छा हो जाऊ मैं ऐसे ही रोज आपको प्रसाद चड़ाया करूंगा सोनु ने लड़ू चड़ाया और अपने विद्याले चला गया सोनु भगवान पर बड़ा विश्वास करता था लेकिन वह पढ़ाई में बहुत कमजोर था उसे कोई भी चीज जल्दी से याद नहीं होती थी वह मन ही मन सोचता था भगवान जी मुझे पढ़ाई में अच्छा कर दीजिये न सोनु रोज भगवान से यही मननत मांगता एक दिन वह मन्दिर दुबारा प्रसाद चड़ाने गया और वह भगवान से प्रार्टना करने लगा तब ही एक पैंसिल उसके पास आगी रही सोनु ने आखे खोली और कहा अरे यह पैंसिल किसकी है? कहा से आई? यहां तो कोई भी नहीं है यह पैंसिल तो बिलकुल अलग ही है चलो मैं ही रख लेता हूँ सोनु ने वह पैंसिल अपने पास रख ली जब वह घर गया तो उसने अपनी पुस्तक निकाली और उसी पैंसिल से काम करने लगा और अचानक वह पैंसिल चमकने लगी और खुद चलने लगी और सोनु का सारा काम हो गया सोनु हैरान होकर बोला अरे यह क्या? इस पैंसिल ने तो मेरा सारा काम कर दिया लगता है ये जादूई पैंसिल है सोनु ने दूसरी पुस्तक काम करने के लिए निकाली तो पैंसिल खुद ही पुस्तक पर जलने लगी और वह काम भी पूरा हो गया अब उसे यकीन हो गया कि ये जादूई पैंसिल है तो मास्टर जी ने सोनू से बोला सोनू, अपनी सारी पुस्ता कें दिखाओ तुमने होंवक किया या नहीं? जी मास्टर जी, अबे देखाता हूँ मास्टर जी ने जब सोनू का नाम देखा तो वह भी हैरान हो गए उन्हें कुछ गरबर लगी उन्होंने सोनू से सवाल किया तो बताओ सोनू, हमारे रास्टरी पक्षी का नाम क्या है? तब सोनू कन्फ्यूस हो गया और कहने लगा मुझे याद नहीं मास्टर जी ने जोर से नाट लगाई सारे बच्चों के बीच सोनू की आँखे नम हो गई और उसे अपनी भूल का एहसास हुआ भगवान के मंदिर में सोनू ने हाठ जोड़कर भगवान से माफी मांगी वो समझ गया कि भगवान उसे क्या सिखाना चाहते थे उसने जादूई पैंसिल ये कहे कर लोटा दी भगवान ये पैंसिल सिर्फ लिखने का काम करेगी असली महनत तो मुझे ही करनी पड़ेगी मुझे ही पढ़कर याद रखना होगा तभी तो मेरे नमबर अच्छे आएंगे और मैं मेरे माता पिता का नाम रोशन कर पाऊंगा फिर क्या था? वो मन लगा कर पढ़ने लगा और अपना होमवर भी पूरी महनत और लगन से करता इसी लगन और महनत से वो क्लास में फरस्ट आने लगा उसके माता पिता को बहुत गर्भ हुआ उसके पिता ने सर पर हाथ रखकर शाबाश ही दी सच्ची महनत और लगन से इनसान सिंदगी में कुछ भी हासिल कर सकता है